Hello guys, once again welcome back to our channel. मैं Mohit Agrawal SEBI registered R लेकर के आ चुका हूँ एक और pre market analysis वीडियो, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं मंडे के दिन मार्केट में क्या होने वाला। मंडे मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी भी है और बहुत सारी फंडामेंटल न्यूज़ भी ऐसी आ रही हैं जो कि कहीं ना कहीं हमारे मार्केट्स के लिए और ग्लोबल मार्केट्स के लिए भी नेगेटिव है। अ, सबसे पहले तो एक ये है जो वॉर सिचुएशन चल रही थी इजराइल और वो हमास वगैरह के बीच में, वो भी काफ़ी ज़्यादा ईज आउट हो चुकी है, उसकी वजह से हम लोगों ने गिरते हुए देखा। इवन दो गोल्ड प्राइसेस जो बढ़ रहे थे काफ़ी तेज़ी से, हम लोगों ने देखा फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में अपर सर्किट लगाया, जो कि गोल्ड के लिए बहुत ही बड़ी बात हो जाती है, और वहाँ से करेक्शन भी दिखाया बारह पंद्रह सौ पॉइंट्स का। तो अब आपको क्या लगता है हमारा मार्केट कैसे रिएक्ट करना चाहिए मंडे को दिन? तो मैं मतलब श्योर हूँ कि हमें एक ब्लड बाथ देखने को मिलेगा या फिर एक बहुत ही बढ़िया फ्री फॉल भी देखने के लिए मिलेगा। अब आप लोग देख सकते हो हम लोगों ने भी एक P B T S T side का ट्रेड दिया था जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा मंडे के दिन। लेकिन अब उसके बाद में क्या लगता है, क्या ये मंदी रुकेगी या फिर ये सस्टेनेबल मूव आया है डाउन साइड के लिए, या फिर यहाँ पर हमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए? देखिए, वो हमेशा बोलते हैं अगर एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है या फिर एक इन्वेस्टर है जिसके पास पैसे बहुत सारे पड़े, उसके लिए तो हर एक फॉल एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होता है, लेकिन हमेशा टुकड़ों में खरीदना चाहिए। लेकिन हम इंट्राडे ट्रेडर हैं तो इंट्राडे ट्रेडर को तो देखना है भाई मूवमेंट किस साइड आ रहा है, उसको पकड़ करके उसी ट्रेंड के साथ में पैसा बनाना है। अब हम लोग सबसे पहले बात करेंगे एफ I D S के डाटा की। हम लोगों ने कल ये वीडियो इसीलिए नहीं बनाया क्योंकि हमारे पास एफ I D S का डाटा भी नहीं है और ये डाटा भी बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाला आया हुआ है, जो कि एक इंडिकेशन दे रहा है कि एक अच्छा गिरावट हमें देखने को मिल सकता है। हो सकता है निफ्टी में हम लोग ट्वेंटी टू थाउजेंड के लेवल्स भी जल्दी देखें। सबसे पहले हम लोग डाटा की बात करते हैं यहाँ पर, तो आप लोग देखोगे यहाँ पर कैश में हुआ क्या। ट्वेल्थ अप्रैल के दिन एफ I S ने आठ हज़ार सात सौ करोड़ की बिकवाली की। आप लोग देख रहे हो बाइंग के नंबर्स आ रहे हैं, काफ़ी छोटे छोटे आ रहे हैं, लेकिन जिस दिन सेलिंग का नंबर आता है बहुत बड़ा आता है। आठ हज़ार करोड़ का उन्होंने कैश में सेलिंग कर दिया। वहाँ पर उसी के सामने डी I S ने, अगर कोई सेल कर रहा है तो कोई खरीदने वाला भी चाहिए, तो डी I S ने खरीदा लेकिन छः हज़ार तीन सौ इकतालीस करोड़ का, तो भी डिफरेंस दो हज़ार करोड़ के करीब हम लोग बोल सकते हैं, पंद्रह सौ से सत्रह सौ करोड़ का डिफरेंस आ गया। ये बात हो रही है सिर्फ हमारी कैश मार्केट में। कैश के बाद में एफ एन ओ में क्या हुआ। एफ एन ओ में अगर हम लोग बात करें स्टॉक्स की, तो स्टॉक फ्यूचर में सेलिंग कर दी अड़सठ सौ अट्ठावन करोड़ की, मतलब नेट नेट हम देख रहे हैं दस हज़ार वहाँ पर छः हज़ार आठ सौ, मतलब सोलह हज़ार आठ सौ करोड़ तो एफ I S ने स्टॉक और आ, कैश में दोनों में मिलाकर के इतनी सेलिंग की है। स्टॉक ऑप्शंस तो हम लोग कभी भी कंसिडर करते ही नहीं। अब हम लोग बात करेंगे इंडेक्स में क्या किया उन लोगों ने, तो इंडेक्स में भी काफ़ी बढ़िया सेलिंग की है। इंडेक्स फ्यूचर्स में भी उन्नीस सौ करोड़, मतलब टोटल टोटल अठारह हज़ार से बीस हज़ार करोड़ तक की सेलिंग एफ I S ने एक ही ट्रेडिंग सेशन में कर दी। अब बीस हज़ार करोड़ रुपए मार्केट से बाहर गया तो क्या लगता है आपको कि ये सेलिंग कंटिन्यू रहेगी, ये टिका रहेगा? क्योंकि बीस हज़ार करोड़ एक बहुत ही बड़ा अमाउंट हो जाता है, तो हमें लगता है कहीं ना कहीं एफ I S mood बना चुके हैं एक बढ़िया सेलिंग करने का और अपनी पोजीशन हल्की कर रहे हैं। उनका सीधा सीधा ये रहता है, देखिए जब भी होता क्या मनी इस मार्केट के अंदर स्ट्रॉन्ग हैंड, वो सॉरी जो सॉफ्ट हैंड्स रहते हैं या फिर जो लूजिंग हैंड्स रहते हैं उनसे स्ट्रॉन्ग हैंड्स के पास में पैसा हमेशा जाता है मार्केट में। तो वही होगा भाई, स्ट्रॉन्ग हैंड्स जब सेलिंग कर रहे हैं और अगर समझो जो वीक हैंड्स हैं वो अगर बाइंग करते रहेंगे तो डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग हैंड्स को नीचे बाइंग का मौका मिलेगा, वो अभी बेच देंगे, नीचे मार्केट आएगा, वो बाय करके फिर वापस से उठा देंगे। और इलेक्शंस के टाइम पर हम लोग देखेंगे पॉजिटिव आना मार्केट को, लेकिन अगर मार्केट को नीचे से थ्रस्ट तो चाहिए, नीचे से कोई तो ऐसी वजह चाहिए कि भाई मार्केट उठ सके। अगर समझो कोई भी चीज़ एक ही डायरेक्शन में ऊपर जाती जाएगी तो पॉसिबिलिटी नहीं है कि एक साथ ऊपर चली जाए। अब अगर निफ्टी को 23,000, 23,500 चाहिए तो वो इन्वेस्टर बार बार तो बाय करके लेता लेकर के नहीं जाएगा। भाई इन्वेस्टर ने आज इन्वेस्ट किया, बड़ा पाँच सात सौ पॉइंट्स, इन्वेस्टर्स प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, फिर नीचे और पैसा लगाने के लिए उनको नीचे वॉल्यूम जनरेट करने के लिए पैसा तो चाहिए, तो वो प्रॉफिट बुक करके जब नीचे उनको मिलेगा माल, जहां पर रिटेलर्स का पैसा जो लॉस होता है वो उनके पास चला जाता है, तो वो पूरा पैसा एक साथ फिर लगाते, फिर मार्केट प्रेशर के साथ में ऊपर जाएगा। तो वही कहानी होती है, हमें जाना है 23,000, 23,500, इवन 24,000 तक भी जाना है, लेकिन होगा क्या, टुकड़ों में जाएंगे। भाई पहले हम 23,700, 800 तक गए, अब वापस से हम लोग twenty, sorry, twenty two seven eight hundred तक गए, अब वापस से 22,000 के पास में आएंगे, फिर हम लोग एक बड़ी छलांग के लिए रेडी होंगे। तो आपको नीचे में जहाँ अपॉर्चुनिटी मिले बाइंग, आप टुकड़ों में खरीद सकते हो। अब हम लोग बात करेंगे लेवल्स की कि भाई लेवल्स कैसे रहते हैं। उससे पहले हम लोग बात करते हैं भाई ग्लोबल मार्केट्स हैं कैसे। कल के दिन में अगर हमें देखना है, जैसे अभी हम लोगों ने, मैं तो पहले ही चेक कर चुका हूँ, लेकिन आपको बताने के लिए ग्लोबल मार्केट्स में क्या घटा हुआ है। सॉरी, ग्लोबल इंडाइसेस, हाँ जी, हाँ, ग्लोबल मार्केट्स में आप देखोगे डाउ जोन्स 3900, 500 के आसपास में था, यहाँ पर शायद लेवल भी आएगा। हाँ, thirty nine, thirty nine thousand eight eighty nine से करेक्ट होकर के thirty seven nine eighty three पर आ गया। करीब करीब 2000 पॉइंट्स की सेलिंग कुछ ही ट्रेडिंग सेशंस में हमें देख, देखने के लिए मिली है, जिसमें से कल के ट्रेडिंग सेशन में 475 पॉइंट्स डाउ जोन्स टूटा, S and P 75, Nasdaq 270 points, और उसके साथ साथ में अगर हम बात करें हमारी गिफ्ट निफ्टी 134 पॉइंट्स टूट गए, हम लोग आ गए इधर 22,452 पर। तो कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर आ रहा है। मंडे को जो भी बायर्स होंगे उनके भी स्टॉप लॉसेस ट्रिगर होंगे, पोजीशंस कटेगी, तो थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर हम लोग और देख लेंगे। हमेशा होता है क्या, मार्केट जिस डायरेक्शन में खुलता है, अगर बड़ा गैप डाउन होता है, बड़ा गैप अप होता है, तो उस सिनेरियो में मार्केट हमेशा वही डायरेक्शन में और प्रेशर लेता है। अगर एफ आई डी एस, अगर डाटा भी आपके साथ में सपोर्टिव है तो, डाटा सपोर्टिव नहीं है तो ही कुछ ही ऐसे इंस्टेंस बनते हैं जिनमें अ, समझो अगर मार्केट नीचे की साइड खुल रहा है और नीचे नहीं जाएगा, एकदम से बाइंग आ जाए उस टाइम पर अगर एफ आई एस ने बाइंग की होगी तो अब यहाँ पर तो हमें एफ आई एस से या फिर ग्लोबल जो हमारे पास डाटा आ रहा है वो नेगेटिव है, मार्केट्स नेगेटिव है। ट्रेंड कहीं ना कहीं एक हमने फ्राइडे के सेशन में जो थोड़ा बहुत सेलिंग देखा वो एक इंडिकेशन भी दे रहा है कि ऊपर से ट्रेंड रिवर्सल भी हो रहा है। तो तीनों फैक्टर हमारे सपोर्ट में या फिर बियर्स के सपोर्ट में, तो वो चीज़ हमें ध्यान में रखनी। अब हम इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करें, अगर किसी को देखो बाइंग करनी है या फिर सेलिंग करनी है तो उनके लिए स्टॉप लॉस टारगेट क्या रहेंगे। ऊपर में एक ही रेजिस्टेंस हमें दिख रहा है हाल फिलहाल banknifty की अगर हम लोग बात करेंगे तो वो रेजिस्टेंस लेवल हमारा रहेगा 49,050, जो कि हमारा ऑल टाइम हाई भी है। हम्म। उसके बाद में नीचे सपोर्ट हमें कहाँ पर मिल रहा है, सपोर्ट है हमारा पहला 48,200 पर सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि अब देखो होगा क्या, एक सपोर्ट हमें यहाँ पर भी मिल रहा था 48,500 के आसपास ही, लेकिन ऑलरेडी हम लोग सपोर्ट पर ही क्लोज हुए हैं, 48,564 पर क्लोज हुए थे और मंडे को लग रहा है 300-400 पॉइंट नीचे खुलेगा या फिर 48,200 का जो सपोर्ट है उसके पास में हम खुलेंगे। अगर इसको नहीं झेल पाता मार्केट या फिर ये सपोर्ट हमारा ब्रेक होता है तो नीचे दूसरा लेवल हमारे पास 47,750 और तीसरा एक साइकोलॉजिकल लेवल और एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 47,000 का, उसकी तो हमें उम्मीद नहीं लग रही है हमें मिलेगा, लेकिन 47,750 तक हो सकता है हमें banknifty देखने के लिए मिले। तो ये लेवल्स आपको ध्यान में रखने हैं। अगर कोई बाइंग की पोजीशन में भी है तो उसके लिए तो स्टॉप लॉस हमने बता दिया, सपोर्ट ब्रेक हो रहा है निकल जाए, लेकिन अगर कोई सेलिंग कर रहा है और एकदम से बाइंग प्रेशर आ जाए तो उसके लिए कहाँ पर निकलना है, उसके लिए एक ही एग्जिट है 49,050 ब्रेक हो गया, ग्रीन जोन में हम लोग चले जाएंगे, ब्लू स्काई जोन में पहुंच जाएंगे, तो वहां पर हमें एग्जिट्स कर लेनी है हमारी पोजीशन अगर सेलिंग साइड चल रहे हैं। अब हम लोग बात करेंगे निफ्टी की। निफ्टी ने कल आउट परफॉर्म किया था अगर देखा जाए इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज या फिर इन टर्म्स ऑफ हम लोग देख रहे थे बैंक्स उतने जल्दी नहीं गिर रहे थे जितना निफ्टी और sensex गिर रहा था। कल sensex ने भी काफ़ी अच्छा फॉल दिखाया और sensex में हम आप लोगों ने काफ़ी अच्छा पैसा भी बनाया था कल के ट्रेडिंग सेशन में, जो कि देखा गया। अब हम लोग बात करेंगे निफ्टी की। निफ्टी में हमारे पास दो रेजिस्टेंस है। पहला रेजिस्टेंस हम लोग लेंगे 22,640, क्योंकि ऑल टाइम है हम इसलिए रेजिस्टेंस नहीं ले रहे हैं क्योंकि हम लोग देखो मंडे को वैसे डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट नीचे और खुलने वाले हैं, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट पहले ही नीचे आ गए तो स्टॉप लॉस बड़ा हो जाए, तो 22,640 ले लेंगे हम, रेजिस्टेंस का काम करेगा। सपोर्ट हमें मिल रहा है 22,250, क्योंकि नीचे खुल रहे हैं तो बीच में एक सपोर्ट था वो हमने छोड़ दिया। फिर उसके बाद एक और सपोर्ट है 21,860 का, तो हो सकता है 22,000 के नीचे आना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन 22,000 के पास में हम एक बाइंग भी देख सकते हैं, तो वो चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। हमें इंट्राडे के लिए मंडे के दिन तो स्ट्रेटेजी मिल गई कि अगर थोड़ा भी अप मूव मिले हम लोग सेल ऑन राइज की स्ट्रेटेजी अपनाएंगे, ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 22,640 का। अब हम लोग बात करेंगे मिड कैप निफ्टी की। देखिए अगर सबसे पहले मार्केट में गिरावट आई, बड़ी गिरावट आती है ना, तो उस टाइम पर हमें जो सेलिंग प्रेशर मिलेगा वो मिड कैप शेयर्स में सबसे ज़्यादा मिलेगा, जो मेरा अनुमान है। 10,939 पर हम लोग क्लोज हुए थे, क्योंकि सबसे ज़्यादा अनाप शनाप अगर हम लोग देखेंगे बाइंग आई कहाँ पर, मिड कैप शेयर्स में। मिड कैप शेयर्स इतने गंदे तरीके से बढ़े हुए हैं ना, अगर सेलिंग आनी शुरू हुई तो मेरे को लगता है सौ रुपये का शेयर थर्टी रुपी फोर्टी रुपी का भी रह जाएगा। तो मिड कैप्स में थोड़ा सा एक रेड फ्लैग है, या फिर एक आप लोगों को फिर से मैं बोलना चाहता हूँ कि मिड कैप से थोड़ा सा बच के रखिए। लार्ज कैप में आप पैसा लगाओगे आपका शेयर 10-12 परसेंट पंद्रह परसेंट टूट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मिड कैप टूटा तो 50 60 70 परसेंट भी टूट सकता है, कोई बड़ी बात नहीं अगर सेलिंग प्रेशर आता है। तो मिड कैप निफ्टी में हो सकता है मंडे को प्रीमियम्स काफ़ी तेज़ी से भागें और महंगे भी मिले अगर हमें सेलिंग प्रेशर मिलता है। ऊपर रेजिस्टेंस फेस कर रहे हैं हम लोग 11,110 जो कि ऑल टाइम हाई है हमारा। नीचे में सपोर्ट कहाँ पर है? 10,900 पहला सपोर्ट रहेगा, दूसरा 10,600 और तीसरा सपोर्ट 10,300। अब थोड़े दिनों के लिए एक आप लोगों को एडवाइजरी भी देना चाहता हूँ कि मिड कैप शेयर से आप थोड़ा सा दूर रहिए, क्योंकि जिस हिसाब से ये बढ़े हुए हैं, आ, हो सकता है कि इलेक्शंस की वजह से और हमें तेज़ी मिल जाए, लेकिन हम लोग प्री इलेक्शंस एक फॉल तो देखेंगे जहां पर हमें मिड कैप स्टॉक्स में 20 से 25 या फिर 30 परसेंट की भी फॉल हमें देखने को मिल सकती है। तो वो फॉल का इंतजार करिए, वहाँ पर आप टुकड़ों में पैसा लगा सकते हो, लेकिन अभी हाल फिलहाल नई बाइंग नहीं बनानी और पुराना भी है तो आप थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए। होप आप लोगों को ये डिटेल वीडियो हमारा पसंद आता हो। अगर इसमें कुछ चेंजेस करने या फिर कुछ करेक्शन आप लोगों को लग रहा है कि आप ये चीज़ की बात करिए या फिर ये डाटा के साथ में बात करिए, तो वो भी हम लोग चालू कर देंगे। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए और आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, जिससे हमें भी एक मोटिवेशन आए और वीडियो बनाने के। Thank you guys.